पूजा के बाद भोग लगाना बेहद जरूरी माना जाता है। इसके बिना कोई भी पूजा अधूरी समझी जाती है। शास्त्रों में वर्णित है कि प्रत्येक देवी देवता का कोई न कोई प्रिय भोग जरूर होता है। देवी देवताओं को उनकी पसंद के अनुसार भोग अर्पित करने से व्यक्ति को विशेष लाभ मिलता है। आइए जानते हैं कि भगवान को कौन सा भोग लगाने से वह जल्दी प्रसन्न होते हैं। गणेश भगवान का प्रिय भोग। Sanatan Dharma में भगवान गणेश प्रथम पूजनीय देव माने गए हैं। मोदक और लड्डू भगवान गणेश के प्रिय भोग माने गए हैं। ऐसे में उन्हें मोदक, बेसन के लड्डू या फिर मोतीचूर के लड्डुओं का भोग लगाएं। इन चीजों का भोग लगाने से गणेश जी प्रसन्न होते हैं और जीवन में आ रही बाधाओं को हर लेते हैं। भोलेनाथ को चढ़ाएं ये भोग। भगवान शिव को दूध, दही, शहद आदि अर्पित करने चाहिए। इससे वह जल्दी प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों की सभी इच्छाएं पूरी करते हैं। माँ दुर्गा का प्रिय भोग। माता दुर्गा को हलवा और चने भोग के रूप में अर्पित करने से वह व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूरी करती हैं। इसके अलावा माँ को मालपुए, पूरनपूरी और खीर भी अधिक प्रिय है, इसलिए माता दुर्गा को इन खाद्य पदार्थों का भोग लगाना चाहिए। बजरंग बली को चढ़ाएं ये प्रसाद। हनुमान जी को बूंदी बहुत प्रिय है। ऐसे में मंगलवार के दिन हनुमान जी को बूंदी का भोग लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है, क्योंकि मंगलवार का दिन हनुमान जी को समर्पित है। इससे हनुमान जी प्रसन्न होते हैं और सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। कृष्ण जी को ऐसे लगाएं भोग। कृष्ण जी को माखन मिश्री, पेठा और चुरमे का भोग अति प्रिय है। ऐसा करने से कृष्ण जी अपनी भक्ति का आशीर्वाद प्रदान करते हैं। लेकिन स्मरण रहे कि कृष्ण जी के भोग में तुलसी जरूर हो। बिना तुलसी पत्र के कृष्ण जी कोई भोग स्वीकार नहीं करते। राम जी को इसका भोग है प्रिय। भगवान श्री राम जी को केसर युक्त खीर, कलाकंद और मखाने का भोग लगाकर आप उनकी कृपा के पात्र बन सकते हैं। श्री हरि विष्णु को लगाएं ये भोग। भगवान विष्णु को पूजा के सम गुड़ और चने की दाल का भोग लगाया जाता है। इससे श्री हरि विष्णु प्रसन्न होते हैं और परिवार के दुखों और विपत्तियों का हरण करते हैं।